बहनों भाइयों नमस्कार। मैं पंडित दिनेश नारायण पांडे आप सभी का ग्रहवाणी चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं, आप सभी का स्वागत करता हूं, साथ ही आभार व्यक्त करता हूं जो आप ग्रहवाणी चैनल के प्रति दिलचस्पी दिखाते हैं।
बहनों भाइयों, इस वीडियो में चर्चा करूंगा हथेलियों में बनने वाले रेखाओं के द्वारा वर्ग के विषय में। वर्ग आपके लिए शुभ होते हैं या अशुभ होते हैं, इस विषय में चर्चा करूंगा। रेखाएं, छोटी-छोटी रेखाएं मिलकर के जब हथेली पर किसी भी ग्रह के क्षेत्र में, किसी भी पर्वत पर वर्ग का चिन्ह बनाती हैं तो इसके क्या परिणाम हमको मिलते हैं, हमारे व्यक्तित्व में क्या परिवर्तन होता है, क्या बदलाव होता है, इस चीज के विषय में जानने की जो इच्छा है वो सबके अंदर रहती है। चलिए बताता हूं इसी विषय पर। एक विशिष्ट गुण आ जाता है जिसकी हस्तरेखा में वर्ग का चिन्ह होता है। ऐसा व्यक्ति बड़े-बड़े संघर्षों को, बड़ी-बड़ी समस्याओं को बड़े सुलझे हुए ढंग से, ठंडे दिमाग से सुलझा लेने की सामर्थ्य उसके अंदर होती है। बृहस्पति पर्वत पर अगर वर्ग का चिन्ह बना है आपके, बृहस्पति पर्वत कौन सा है तो इसके लिए आप जानें कि अंगूठे के बाद जो पहली अंगुली होती है उसके नीचे का जो उभरा हुआ क्षेत्र होता है वो बृहस्पति का क्षेत्र होता है, और वहां पर वर्ग का चिन्ह आपको आकस्मिक हानियों से बचाता है। और कहीं गलत निर्णय आपके द्वारा हो गया है या आपकी गलत इच्छाओं के कारण संघर्ष की स्थिति पैदा हो गई है तो उससे आपकी रक्षा करता है, संघर्ष और हानियों से बचाता है। शनि पर्वत का वर्ग, अब शनि पर्वत कहां पर है तो सबसे बड़ी अंगुली जो हथेली में होती है तो सबसे बड़ी अंगुली के नीचे का जो पर्वत उभरा हुआ क्षेत्र होता है, अंगुली के सबसे नीचे जो उभरा हुआ क्षेत्र गदेली का होता है वो शनि पर्वत कहा जाता है। और यहां पर अगर वर्ग का चिन्ह होता है तो आपकी दुर्भाग्य से रक्षा करता है, यानी दुर्भाग्य से आपको बचाता है। बुध पर्वत, अब बुध पर्वत को देखें तो सबसे छोटी वाली उंगली है, उसके नीचे का जो क्षेत्र होता है, उभरा हुआ क्षेत्र, वो बुध पर्वत कहा जाता है। और वहां पर अगर वर्ग का चिन्ह बनता है तो व्यक्ति के अंदर एक विशिष्ट गुण आ जाता है तत्काल निर्णय लेने का, यानी ऐसा व्यक्ति किसी भी समस्या में तत्काल निर्णय लेकर के और अच्छा निर्णय लेकर के अपनी शक्ति का उपयोग कर लेता है, सदुपयोग कर लेता है।
चंद्रमा का वर्ग, अब चंद्रमा के क्षेत्र को देखें तो अंगूठे के नीचे का जो क्षेत्र होता है वो शुक्र का क्षेत्र होता है और उसके जस्ट विपरीत चंद्रमा का क्षेत्र होता है। तो यहाँ पर अगर वर्ग का चिन्ह है तो यात्रा के दौरान होने वाली दुर्घटनाओं से उसकी रक्षा होती है, तकलीफों से रक्षा होती है। मंगल पर्वत का वर्ग, मंगल पर्वत यानी सबसे छोटी उंगली के नीचे का जो पर्वत है, बुध पर्वत, और चंद्र पर्वत के बीच का जो क्षेत्र है और अंगूठे और तर्जनी के बीच का जो क्षेत्र है, वहाँ पर अगर वर्ग का चिन्ह होता है तो ऐसा व्यक्ति समाज के जो आपराधिक तत्व हैं, उनसे उनकी रक्षा करता है। यानी जो असामाजिक तत्व हैं, ऐसे लोगों से व्यक्ति की रक्षा करता है मंगल का वर्ग। आपको हिंसात्मक बनाने से आपकी रक्षा करता है। आप हिंसात्मक रुख अपना करके कोई गलत कार्य कर लें, इससे आपकी रक्षा करता है, गलत कार्य करने से आपको बचाता है। बहनों भाइयों, आगे हस्तरेखा से ही संबंधित कुछ और वीडियोस में डालूँगा। अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर करिएगा। एक बार प्रेम से बोलिए, जय माता की।